हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, आज मैं आप लोगों को Kotak neo app से ट्रेडिंग कैसे करते हैं और वहां से एग्जिट कैसे होते हैं, आज ये चीज़ मैं लाइव आज आप लोग को मैं सिखाने वाला हूं। ओके, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है। अगर आप लोग वीडियो पे अंत तक बने रहेंगे तो Kotak neo app से आप लोग ट्रेडिंग करना सीख जाएंगे और वहां से आप लोग एग्जिट भी होना सीख जाएंगे। ओके, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, अंत तक बने रहना है। ओके, तो चलिए हम बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, आप लोग अपना आईडी एंड पासवर्ड ऐड करते हैं Kotak neo app पे। उसके बाद आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। Kotak neo app का डैशबोर्ड कुछ इसी टाइप का रहता है। ओके, अब चूंकि आप लोग ट्रेडिंग करने वाले हैं, आप लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करने वाले हैं, ओके, तो आपके पास कोई स्टॉक होगा, उसी पे आप लोग ट्रेडिंग करने वाले हैं। तो वो स्टॉक को कहाँ सर्च करना है ये आप देख पा रहे हैं, ऊपर पे सर्च बार का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहीं पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जो भी स्टॉक पर ट्रेडिंग करना चाहते हैं उसको सर्च कर देना है। तो लेट सपोज मैं टाटा स्टील पे ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, ओके, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, सिंपल टाटा स्टील सर्च कर दूंगा। ये मैंने टाटा स्टील सर्च कर दिया गाइस, और ये जो पहले नंबर पे एनएसई वाला जो स्टॉक है इसी को आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। ये हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस हमको दिखाई देता है। ये देख पा रहे हैं आप, नीचे पे बाय और सेल का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो चूंकि इस वीडियो पे हमारा व्यू है बाइंग के साइड का, इसलिए हम क्या करेंगे, सिंपल बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। ठीक है, ये बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए। उसके बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। ये आप देख पा रहे हैं, इन्वेस्ट, इंट्राडे, इस टाइप से आपको ऑप्शंस दिखाई दे रहा है टॉप पे। तो चूंकि इस वीडियो पे आप ट्रेडिंग करने वाले हैं या ट्रेडिंग करना सीखने वाले हैं, ओके, तो आपको सिंपल इंट्राडे के ऑप्शंस को क्लिक करना है। ओके, इंट्राडे के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद यहाँ आपको क्वांटिटी दिखाई दे रहा होगा। ओके, आपको कितना शेयर बाय या सेल करना है। तो चूंकि अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं इसलिए हम सिंपल यहाँ एक क्वांटिटी ऐड कर देंगे। उसके बाद आपको नीचे पे आना है। अब आपको ऑर्डर टाइप दिखाई दे रहा होगा। ओके, तो यहाँ ऑर्डर टाइप पे आपको क्या कर देना है, मार्केट को सेलेक्ट कर देना है। ठीक है, ये हमने मार्केट को सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद नीचे पे आपको प्रोडक्ट टाइप दिखाई दे रहा होगा, ये आपका एम आई एस ही रहेगा। ओके, उसके बाद आपको इधर कुछ भी नहीं करना है। ये शो एडवांस ऑप्शंस पे ये सेट डिफॉल्ट है ना, ये बाय डिफॉल्ट है, इसी को आपको क्लिक कर देना है। एंड इधर आपको कुछ भी नहीं करना है। ये देखिए आपको नीचे स्वाइप टू बाय के ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, बस इसी को स्वाइप टू बाय को क्लिक कर देना है।
देखिए आपका ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो गया। अब ये आपको कहाँ पे दिखाई देगा ये हम थोड़ा सा देख लेते हैं। स्किप फॉर नो, इसको थोड़ा सा स्किप कर देते हैं। हाँ, अब हमारा प्रॉफिट एंड लॉस हमको कहाँ पे दिखाई देगा ये हम थोड़ा सा समझते हैं। तो थोड़ा सा बैक करते हैं, थोड़ा सा और बैक करते हैं और ये आप नीचे पे देख पा रहे हैं पोर्टफोलियो। ओके, इसी को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये देखिए ऊपर पे आपको पोजीशंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये पोजीशंस। ओके, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये देखिए आपका टाटा स्टील का ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो चुका है। हमने कौन से रेंज पे एंट्री किया है, हमने एक सौ अड़तीस रुपया दस पैसे के रेंज पे एंट्री किया है और अभी इसका प्राइस जो है एक सौ अड़तीस रुपया पाँच पैसे का चल रहा है। तो हमको प्रॉफिट कैसे होगा, जब यह प्राइस जो है एक सौ अड़तीस रुपया दस पैसे से ऊपर चलेगा, एक सौ अड़तीस रुपया बीस पैसा, एक सौ उनचालीस रुपया, एक सौ चालीस रुपया, इस टाइप से बढ़ेगा तो हमको प्रॉफिट होगा। ये देखिए एक सौ अड़तीस रुपया पंद्रह पैसे यहाँ दिखाई दे रहा था तो हमको यहाँ पाँच पैसे का प्रॉफिट दिखाई दे रहा था। अभी देखिए हमारे प्राइस से ये नीचे चल रहा है तो हमको लॉस भी दिखाई दे रहा है। ओके, तो इस टाइप से गाइस आपको यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस होगा। ओके, अब आपको लगता है कि आपको सफिशिएंट प्रॉफिट हो गया या आपको सफिशिएंट लॉस हो गया, आपको यहाँ से एग्जिट होना है। तो आप क्या करेंगे, जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चलते रहेगा, ये टाटा स्टील का जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है इसी को आपको क्लिक कर देना है। ये हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस ये देखिए नीचे पे स्क्वायर अप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये रेड पे एकदम नीचे पे बॉटम पे। ओके, इसी को क्लिक कर देना है। ये क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक काम करना है, ये ऑर्डर टाइप पे आपका लिमिट है उसको मार्केट सेलेक्ट कर देना है। तो चलिए मार्केट सेलेक्ट कर देते हैं। ये मार्केट सेलेक्ट करने के बाद इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपल स्वाइप टू सेल के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये देखिए नीचे पे है, ये देखिए हमारा ऑर्डर जो है यहाँ से कट हो गया और ये देखिए यहाँ जो हमारा पोजीशन चल रहा था सब गायब हो गया है। अब वो हमारा पोजीशन कहाँ पे है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये नीचे पे टाटा स्टील, यहाँ देखिए सारा कुछ जीरो जीरो है और हमको जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसे का प्रॉफिट भी हो गया गाइस। तो इस टाइप से आप क्या करेंगे, Kotak neo app पे ट्रेडिंग करेंगे और वहां से आप एग्जिट होंगे। ओके, काफ़ी आसान है, एक दो बार ये वीडियो और देखिए आपको क्लियर समझ आ जाएगा। और कुछ भी क्वेरी होगी तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए, मैं आप लोग के कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा और आप लोगों को चीज़ें सिखाने की कोशिश भी करूंगा गाइस। ठीक है, तो चलिए guys, bye bye, take care, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्द ही।